तो अब पिछली वीडियो से कंटिन्यू करते हुए जिसमें हम objective, strategy और policy एंड रूल्स समझ चुके हैं, इस वीडियो में हम समझेंगे Procedure और method क्या होते हैं। ये बहुत सिंपल सिंपल सा टॉपिक है। देखो, प्रोसीजर्स आर द सीक्वेंशियल, मैं अंडरलाइन करते करते गलती से कट ही कर देता हूँ। Procedure are the sequential steps to carry out activities. मतलब इसमें हम सीक्वेंशियल स्टेप्स देखते हैं किसी काम को करने के। बहुत सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं, हमें टी बनानी है तो इसके सीक्वेंशियल स्टेप्स, इसका Procedure, टी का Procedure क्या होगा? Procedure सबसे पहला होगा वाटर लो, फिर दूसरा होगा मिल्क, तीसरा होगा बॉईल करना, चौथा होगा उसमें शुगर डालना और पांचवा होगा टी लीव्स डालना यानी पत्ती डालना। तो ये सिंपली हुआ Procedure कि कैसे चाय बनानी है, sequential steps to carry out a activity. ये हुआ हमारा Procedure चाय बनाने का। या फिर हम एक और एग्जांपल लेते हैं, हम एक बुक मैन्युफैक्चरर हैं। अब हमारा Procedure क्या होगा बुक बनाने का? सबसे पहले हमारा होगा, हम एक बहुत बड़ा सा पेपर का रोल लाएँगे, फिर उस पेपर के रोल में से हम पेपर कट करेंगे। ऑब्वियसली बात है, बहुत बड़ी बड़ी मशीन्स होती है काम करने में ताकि हजारों बुक्स एक साथ बन सके। फिर हम कट करने के बाद प्रिंट करेंगे और फिर हम उन अलग-अलग प्रिंटेड पेजेस को बाइंड कर देंगे। तो ये हुआ Procedure बुक बनाने का। तो ये सिंपली होता है Procedure. Method क्या होता है? Method is the prescribed way in which a task has to be performed. इसका क्या मतलब हुआ? ओ, मैं अलग उस पर आ गया। इसका क्या मतलब हुआ? इसका Procedure से बहुत क्लोज गहरा नाता है, जैसे मैंने पहले ही दिल बना चुका हूं। देखो, Procedure क्या था हमारा? Water, milk, boil, sugar, tea leaves. Method क्या हुआ कि हर Procedure के हर स्टेप को स्पेसिफाइड वे कैसे उसे परफॉर्म करना है। इसका क्या मतलब हुआ? Procedure में हमारा फर्स्ट स्टेप था पानी डालना। कितना पानी डालना हमारा method हुआ। जैसे हमने कहा एक ग्लास वाटर डालो। दूसरा Procedure का स्टेप क्या है? मिल्क डालना। Method क्या हुआ कि दो glass of two glasses of milk. तीसरा हमारा Procedure का स्टेप है बॉईल करना। अब कितने टेम्परेचर पे बॉईल करना, ये हुआ हमारा method. शुगर डालना, कितने स्पून शुगर डालना और कितने स्पून टी लीव्स डालना। तो अब आप समझ रहे हो, जैसे मैंने कहा यहाँ two leaves, two spoons of sugar और two spoons of tea leaves, और टेम्परेचर मैंने कहा 50 सेल्सियस पे, 50 डिग्री सेल्सियस पे। तो अब आप समझ रहे हो मैं यहाँ कहना क्या चाहता हूँ। Procedure होते हैं सीक्वेंशियल स्टेप, स्टेप कि कैसे हमें कोई काम करना है। Method होता है हर स्टेप को स्पेसिफिक वे परफॉर्म करने का। हमारे बुक वाले एग्जाम्पल को कंटिन्यू करते हुए, हमारा Procedure था पहले रोल कट प्रिंट बाइंड। अब रोल, हमारा पेपर रोल किस क्वालिटी का आएगा? पेपर की आपको पता है बहुत क्वालिटी होती है, थिक पेपर होगा हमारा, थिन पेपर होगा, तो हम कहते हैं हमारा पेपर होना चाहिए फाइव एम एम थिक। तो ये हुआ हमारा Procedure के फर्स्ट स्टेप का method. सेकंड, हमारा कट कितने मीटर्स, कितनी विड्थ और कितनी हाइट होनी चाहिए। मैं कहता हूँ four by five by five की होनी चाहिए हाइट और विड्थ। तो ये हुआ हमारा method हमारे Procedure के सेकंड स्टेप का। थर्ड स्टेप का हमारा method क्या हो सकता है, कितना हमें डार्क प्रिंट चाहिए, मतलब कि कितना ज्यादा, मतलब आप समझ गए होंगे कि कितना ज्यादा थिक प्रिंट होना चाहिए, या फिर हमारे फॉन्ट का क्या स्टाइल होना चाहिए। ये हुआ हमारा method Procedure के थर्ड स्टेप का। और बाइंडिंग हम कौन सी क्वालिटी की करेंगे, हम ग्लू यूज करेंगे या फिर हम ग्लू यूज कर सकते हैं, या फिर हम स्पाइरल बाइंडिंग कर सकते हैं, हालांकि बुक्स में होती नहीं, या फिर हम थ्रेड बाइंडिंग कर सकते हैं। तो प्रिंट में हम मानिए हमने आ, अपना प्रिंटिंग का स्टाइल यूज किया एरियल, एरियल मेरे को शायद ये स्पेलिंग नहीं होती एरियल की, बट मैटर नहीं करता है यहाँ पे। और हम बाइंडिंग चूज करते हैं ग्लू वाली। तो अब आप समझे Procedure हमारे स्टेप्स हैं और method हुआ हमारे हर स्टेप को परफॉर्म करने का तरीका। Method का hindi में मतलब यही होता है तरीका, और Procedure का मतलब होता है कि क्या हमारा फ्लो होना चाहिए, क्या हमारे स्टेप्स होने चाहिए किसी काम को कंप्लीट करने के। अब अगली वीडियो में हम करेंगे बचे हुए budget और programme.